इंदौर खजराना में भूमाफिया जितेंद्र धवन उर्फ हैप्पी यादव और राजीव धवन उर्फ लक्की धवन द्वारा अवैधानिक रूप से राज रतन एवेन्यू के नाम से कॉलोनी विकसित की जा रही थी व तथ्यों को छुपाकर नगर तथा ग्राम निवेश TNC कार्यालय इंदौर व कार्यालय नगर पालिक निगम इंदौर से विकास अनुमति ली गई थी, जिसकी शिकायत मय प्रमाण संबंधित कार्यालय में की गई तथा शिकायत को सही पाए जाने पर नगर तथा ग्राम निवेश कार्यालय इंदौर TNC द्वारा मार्च 2022 में अनुमति TNC निरस्त कर दी गई व कार्यालय नगर पालिका निगम इंदौर द्वारा आदेश दिनांक 25 चार 2022 को कॉलोनी विकास अनुमति स्थगित कर दी गई। शिकायतकर्ता शहजाद पटेल द्वारा अपनी शिकायत में बताया गया कि उक्त कॉलोनी की अनुमति निरस्त व स्थगित होने के बाद भी कॉलोनी में रजिस्टर्ड विक्रय पत्रों के माध्यम से भूमाफिया धवन बंधुओं द्वारा प्लॉट बेचे जा रहे हैं तथा जनता को एक बार फिर ठगने का प्रयास किया जा रहा है, जिसकी शिकायत शहजाद पटेल द्वारा कलेक्टर महोदय इंदौर और निगम आयुक्त महोदया इंदौर को मय प्रमाण की गई और भूमाफिया पर कार्रवाई करने की मांग की गई व कॉलोनी में सभी प्रकार के विक्रय पर रोक लगाने की मांग की गई। अधिकारियों द्वारा कार्रवाई का आश्वासन शिकायतकर्ता को दिया गया।
एवेन्यू जो कॉलोनी है ये भूमाफिया हैप्पी धवन और उनके ब्रदर लक्की धवन द्वारा विकसित की जा रही थी। क्योंकि इनकी जो अनुमतियां ली थी वो गलत तथ्यों के आधार पर, गलत दस्तावेजों के आधार पर उन लोगों ने अनुमतियां ली थी। जिन जिन कार्यालयों से उन लोगों ने अनुमतियां ली थी वहां पर हम लोगों द्वारा शिकायत दर्ज कराई गई तथा उन्हें सारे दस्तावेज उपलब्ध कराए गए हैं कि ये जो कॉलोनी की जो अनुमतियां दी गई है वो गलत दस्तावेज के आधार पर दी गई है। हमारी शिकायत को सही मानते हुए TNC कार्यालय इंदौर द्वारा इनकी अनुमति निरस्त कर दी गई। कॉलोनी सेल विभाग द्वारा इन लोगों की जो अनुमति दी गई थी उसको स्थगित कर दी गई। चूँकि गलत दस्तावेजों के आधार पर जो अनुमतियां दी थी इस वजह से उसे स्थगित कर दी गई। उसके बाद क्या है, कॉलोनी की अनुमतियां निरस्त और स्थगित होने के बाद भी ये लोग जनता को ठगने का प्रयास कर रहे हैं। उसके बाद भी लगभग इन लोगों ने तेरह रजिस्ट्रियां कर दी है, तेरह लोगों को प्लाट बेच दिए बगैर ये बताए कि इस तरीके से इनकी अनुमतियां निरस्त हो चुकी है। उसी की शिकायत मेरे द्वारा कलेक्टर महोदय और आयुक्त महोदय के कार्यालय पे की गई है। अधिकारियों द्वारा ये आश्वासन दिया गया है कि शिकायत के ऊपर जांच के उपरांत कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी और ये कॉलोनी के ऊपर वर्तमान में उन लोगों ने रोक लगा दी है। आगे भी कोई आदेश पारित करके तरीके से इस पर रोक लगाएंगे। ये कॉलोनी के जो इनके रजिस्टर्ड विक्रय पत्र है जिन जो इन्होंने खरीदी है वो गलत तरीके से खरीदी गई है। जो असल भूमि मालिक थे उन लोगों से नहीं खरीदते हुए कोई थर्ड पर्सन से इन्होंने खरीदी है और उसी दस्तावेजों के आधार पे इन्होंने अनुमतियां ली थी। चूँकि वर्तमान में इस कॉलोनी का केस माननीय न्यायालय में भी विचाराधीन है, विचाराधीन केस के होते हुए इन लोगों ने ये बात छुपाते हुए अनुमतियां ली थी।